भारत चीन सीमा पर उठे विवाद के बाद हमने चाइनीज प्रोडक्ट को ना इस्तमाल करने की मानुक कसम सिखा ली और इस कसम को हम निभा भी रहे हैं मौका है रक्षा बंधन का इस बार बहने अपने भाईयों की कलाई पर स्वदेशी राखी बाधेंगी एक बंधन प्यार का एक बंधन रक्षा का जी हाँ प्यार का तेवहार रक्षा बंधन करीब है ऐसे में इस बार रक्षा बंधन का ये तेवहार कई मायनों में अलग भी है और विशेश भी जी हाँ तेवहार इस बार पूरी तरह स्वदेशी रूप में नज़र आएगा चीन के खिलाफ पूरे देश में विरोत के स्वर हैं ऐसे में इस बार बाजार से लेकर कलाईयों तक चाइनीज राखियां नदारत रहेंगे हमारे अपने भाई बहन के सुत्र को बिल्कुल ही स्वदेशी रूप में बाहने के लिए तैयारी शिरू हो गई है जरूर हम लोग कर रहे हैं कि स्थानिय प्रोड़क्ट को अत्तन तमात्तों दे रहे हैं क्योंकि एक भात के लिए फूरदेश के लिए चैलेंज की बात है कि हम लोग हमारे देश के प्रोड़क्ट को बाजार में कितना ला सकते हैं ढूंस्टिक प्रोड़क्ट की और ऐक समय यह हो सकता है अगले साल अगर सब कुष ठीक रहा तो हम लोग सोचेंगे कि राखि किस बार राखियां बिल्कुल ही लोकल अंदाज में बना कर पेश किया जाएगा यही नहीं इस बार इन महलाओं ने ये तैय किया है कि इन राखियों को वो अपने सैनिक भायों के लिए सरहत तक भी पहुँचाएंगे इनकी राखिय की कलाकारी देखने लाइक है नारियल के सुखे पत्ते, बास, मोती, मुंख और रेशम का उप्योग कर ये महलाओं एक से खूबसूरत राखिय तैयार कर रही है कोविज-19 के दौर में इन्हें इन राखियों के माध्यम से रोजगार भी मिल रहा है और देश सेवा का मौका ये गवाना नहीं चाहता ये धागा भाई बेहनों का बहुत बड़ा रिस्ता है और ये रिस्ता हमारे फोज लुकुन के साथ जुड़ रहा है ये रहा है मेरे भीयों प्रग्यती में ते याद कीजिए वो दिन जब आपकी बेहन अपने हाथों से राखी बना कर आपको भीजा करती थी लेकिन तेज भागती दौरती जिंदगी ने इस खुबसूरत चीज को ज़्यादा फैंसी तो बना दिया था लेकिन उसमें अपने देश की मिट्टी नहीं दिखती थी एक बार फिर हम उसे दौर में लोट आए हैं जब अपनी बेहनों के हाथों की बनी राखियां हमारे भाईयों की कलाईयों पर सचेगी जमशितपुर से मनो सिंग के रिपॉर्ट ये राखी बंधन है ऐसा ये राखी बंधन है ऐसा